Hello everyone, welcome to the answer writing series of Geography Optional. आज का क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके सामने है, discuss the major feature of the bottom topography of Indian Ocean and how do these features influences the ocean circulation pattern and the marine life. देखिए, पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा ये डेली बेसिस पे questions Kapil Bhardwaj for you Telegram channel पे अपलोड किया जाता है और फिर उसके बाद नेक्स्ट डे पे इसकी डिस्कशन आपके सामने दे दी जाती है। तो if you want to practice your geography optional answer writing, then do subscribe the channel, join the channel Kapil Bhardwaj for you over the Telegram. Daily basis पे आपको अपडेट मिलेगी और यहाँ पे आपको यूट्यूब वीडियो मिलेगा, ठीक है। चलिए फिर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Discuss the major features of the bottom topography of Indian Ocean, ठीक है। ये क्वेश्चन एक्चुअली आपका तीन पार्ट में है। कैसे है? ये पहला पार्ट हो गया कि मेजर फीचर आपको bottom topography of Indian Ocean के डिस्कस करने हैं। इसके बाद में how do these features influence the oceanic circulation pattern and the marine life. Marine life को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं, ओशन के सर्कुलेशन पैटर्न को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो देखिए, सबसे पहले तो आप इंट्रोडक्शन लिखेंगे और इंट्रोडक्शन के अंदर आप जो बात करने वाले हैं उसमें इंडियन ओशन के बारे में कुछ बताएंगे ताकि इंडियन ओशन के बारे में हमें आइडिया लग सके। You know very well Indian Ocean जो थर्ड लार्जेस्ट ओशन देखने को मिलता है। आप थोड़ा बता सकते हो कि एम लेटर से इसकी शेप जो है वो मैच करती है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि Indian Ocean is majorly in the southern hemisphere, not present in the northern hemisphere, just like the Atlantic as well as the Pacific one, right. ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन देने के बाद आप ओशन की बॉटम टोपोग्राफी के बारे में बात करेंगे। मैं आपको बताना चाहूंगा जब बॉटम टोपोग्राफी आती है तो आप कॉन्टिनेंटल शेल्फ के बारे में बात कर सकते हैं, स्लोप के बारे में बात कर सकते हैं, सी माउंट्स, गॉट्स के बारे में बात कर सकते हैं, आप मिड ओशनिक रिज के बारे में बात कर सकते हैं और फिर आपके ओशन बेसिन्स के बारे में बात कर सकते हैं। ये शॉर्ट ऑफ आपका पूरा आपकी एक स्ट्रक्चर जो है बॉटम टोपोग्राफी का बना रहेगा। इसी के बारे में डिस्कशन करके आप पूरा अपने डिस्कशन को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, राइट। तो चलिए हम बॉटम टोपोग्राफी की बात करते हैं इंडियन ओशन की। तो आप एक हेडिंग दे देंगे bottom topography of Indian Ocean, जिसमें सबसे पहले आप बात करेंगे कॉन्टिनेंटल शेल्फ के बारे में। कॉन्टिनेंटल शेल्फ काफी शैलो होती है, तो हमें देखने को मिलता है कि कॉन्टिनेंट का ही जो सबमर्ज पार्ट होता है एक्सटेंडेड, वही कॉन्टिनेंटल शेल्फ कहलाती है। जैसे Bay of Bengal, Arabian Sea, इनकी तरफ आपका देखने को मिल जाती है। कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करेंगे तो अराउंड 200 मीटर आराम से देखने को मिलती है। इसके अंदर रिसोर्सेज मिलते हैं, oil, gases, marine sediment and so on. और इकोलॉजिकली इसकी इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा है क्योंकि कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है शैलो है, तो ये एक फोटिक जोन के अंदर आती है। जब ये फोटिक जोन में आती है तो डेफिनेटली हम ये कह सकते हैं कि फोटिक जोन के अंदर आप बताओगे इसको कि फोटिक जोन में सनलाइट आती है, फोटोसिंथेसिस होता है। Then we will be talking about mid oceanic ridge.
देखिए मिड ओशियनिक रिज अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट फीचर होता है, क्योंकि ये मिड ओशियनिक रिज जो डाइवर्सिफाई होती है, जो बाइफर्गेट होती है, वो एक अच्छी बॉटम टोपोग्राफी की एक्सप्लेनेशन बन जाती है। तो इंडियन ओशन की मिड मिड जो ओशियनिक रिज है उसको हम बोलेंगे Central Indian Ridge. ये जो Central Indian Ridge है इसको आप मेंशन करोगे कि when it is reaching to the junction point it bifurcated into two parts, जिसको बोलते हैं हमारे पास कि south western Indian Ocean ridge, ठीक है ना, और south eastern Indian Ocean ridge, ठीक है। ये दो पार्ट में डिवाइड होती है, one is going towards Madagascar, another is going towards Australia. अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करेंगे तो मुझे ये पता लगता है कि एक chain of under water mountains, valleys, rift zone और वोल्केनिक इरप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। और जो मैग्मा यहाँ से निकलता है, सॉलिडिफाई होता है, ये एक आपकी ओशियनिक क्रस्ट को क्रिएट करता है, जिससे फ्रेश क्रस्ट जो है वो क्रिएट हो जाती है। फिर हम बात कर सकते हैं ट्रेंचेस के बारे में, ठीक है। Let us talk about the trenches. Trenches की बात करेंगे तो पहली तो चीज आपको पता होनी चाहिए, ट्रेंचेस जो है वो डीपेस्ट पार्ट होते हैं ओशन का। बनते कैसे हैं? सबडक्शन से, ठीक है। जब दो प्लेट आपकी एक दूसरे के अंदर सबडक्ट होती हैं तो डेफिनेटली जो सबडक्शन पॉइंट है ये काफी डीपेस्ट होता है और यहीं पे आपकी ट्रेंचेस बनती हैं, राइट। एज सच सबसे ज्यादा ट्रेंचेस वैसे पैसिफिक ओशन में देखने को मिलती हैं, बट इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे ट्रेंचेस नहीं है। जैसे जावा ट्रेंच आपकी देखने को मिलती है, सुंडा ट्रेंच, जो कि आपकी मोस्ट प्रोमिनेंट ट्रेंच है, which is located on the side of Indonesia. ये ट्रेंचेस जो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट की सबडक्शन हो रही है बेसिकली यूरेशियन प्लेट की तरफ, तो उससे ये ट्रेंचेस जो है फॉर्मेशन होती है। अब मैं इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर आपसे बात करूं तो मुझे पता लगता है कि ट्रेंचेस, क्योंकि देखो ट्रेंचेस की डेप्थ जैसा मैंने बताया कि काफ़ी ज़्यादा होती है, तो यहाँ पे एवरेज डेप्थ जो देखने को मिल रही है मतलब 7000 मीटर के आसपास की डेप्थ देखने को मिल रही है। डीपेस्ट पार्ट है ये इंडियन ओशन का। और अगर इसमें जियोलॉजिकल एक्टिविटी की बात करूं मैं तो अर्थक्वेक और सुनामी, इंडिया के अंदर जो सुनामी आई थी ना बेसिकली इंडियन ओशन में, that was actually because of this trench, क्योंकि ये ट्रेंच जो है आपकी वो एक्टिव हो जाती है, काफी स्ट्रॉन्ग अर्थक्वेक और वॉल्केनिक इरप्शन यहाँ देखने को मिल जाते हैं। फिर मेरे पास बेसिन्स आते हैं, जिसमें से मेरे पास दो इंपॉर्टेंट बेसिन है, अरेबियन सी बेसिन और बे ऑफ बंगाल बेसिन। ऑल्दो हमारे पास इंडियन ओशन के अंदर और भी बहुत सारे बेसिन हैं, जैसे अंगोला बेसिन देखने को मिलता है, मोजाम्बिक बेसिन देखने को मिलता है, लेकिन ये काफी ब्रॉड पार्ट में देखने को मिलता है। तो बेसिन का मतलब है एक लार्ज प्लेन एरिया जो है आपका देखने को मिल जाता है, जैसे कि बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी वाला रीजन जो है वो नजर आता है यहाँ पे आपको। तो अगर मैं अरेबियन सी बेसिन की बात करूंगा तो अरेबियन पेनिनसुला की तरफ लोकेटेड है, जिसकी एवरेज डेप्थ जो है वो 3000 टू 4000 मीटर देखने को मिलती है। अरेबियन बेसिन के ही इवन नॉर्थ में आपको ओमान बेसिन भी देखने को मिलता है इंडिया के अंदर, इंडियन ओशन के अंदर। ओमान बेसिन भी आपका देखने को मिल जाता है, जो कि आपके गल्फ ऑफ ओमान की तरफ भी नजर आता है, लेकिन ये नॉर्थ ऑफ अरेबियन बेसिन है। ऐसे ही बे ऑफ बंगाल बेसिन है जो कि बांग्लादेश, इंडिया और म्यांमार की टेरिटरी की तरफ एक्सपेंड होता है। फिर आपकी बात आती है प्लेटू की, तो प्लेटू की बात करेंगे तो एक तो मैस्क्रीन प्लेटू है, एक आपका किगलिन प्लेटू है। तो ये मस्क्रीन प्लेटू जो है, मैस्क्रीन हाई जो आपका बेसिकली आ, मैं अगर एक्सटेंशन की बात करूँ तो जो मडगास्कर रीजन है इसके ईस्टर्न पार्ट के ऊपर आपको मैस्क्रीन प्लेटू देखने को मिलता है, north eastern even I will say Seychelles और मॉरिशस की तरफ। ऐसे ही आपका किगाली प्लेटू जो अंटार्कटिका की तरफ देखने को मिलता है, तो काफी बड़ा प्लेटू जो है वो यहाँ पे ये नजर आते हैं। The largest submarine plateau in the world, ठीक है, ये लार्जेस्ट आपका सबमरीन प्लेटू होता है। फिर आते हैं सी माउंट्स, या फिर मैं बात करूँ तो आइलैंड, ठीक है, सी माउंट्स एंड आइलैंड। देखो सी माउंट्स क्या होते हैं, जो आपके सरफेस पे वोल्केनिक इरप्शन की वजह से छोटे छोटे माउंटेन बन जाते हैं, वो सी माउंट्स कहलाते हैं। तो इंडियन ओशन रीजन की अगर मैं बात करूं तो यस, यहाँ पे भी काफी ज्यादा वोल्केनिक इरप्शन होता है। वोल्केनिक इरप्शन से लक्षद्वीप रीजन के अंदर, आर्किपेलागो चागोस आइलैंड के अंदर, इन रीजन में आपको काफी सारे सी माउंट्स देखने को मिलते हैं। इनके कैरेक्टर की अगर मैं बात करूं तो ये आपके अंडर वाटर माउंटेन्स होते हैं जो कि वोल्केनिक एक्टिविटी से बने हैं। ऑफन जो है आपकी ओशियन सरफेस से काफी हद तक ऊपर की तरफ अपलिफ्ट होते हैं, राइज होते हैं और एक अच्छा हैबिटेट जो है वो अवेलेबल करवाते हैं। अब सवाल था दो चीजों पे, एक तो सर्कुलेशन पैटर्न पे इनका इंपैक्ट और दूसरा मैरीन लाइफ पे। तो मैंने जैसे बताया आपको कि तीन पार्ट में क्वेश्चन है, तीन सब हेडिंग के अंदर ही आपको ये पूरा करना है। अलग-अलग हेडिंग आप देंगे तो पहली हेडिंग आपके पास में यहाँ आ जाएगी कि ओशियन सर्कुलेशन पैटर्न के ऊपर इसका क्या इन्फ्लुएंस देखने को मिल जाता है। जो बॉटम टोपोग्राफी है, ऑब्वियस सी बात है यार, बॉटम टोपोग्राफी इंटरेक्ट करेगी, वाटर उसी हिसाब से अपने डायरेक्शन को चेंज करेगा। तो ओशियन फ्लोर के जो फीचर्स हैं वो ओशियन के मूवमेंट को डिसाइड करने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे कि कॉन्टिनेंटल शेल्फ या कोस्टल करंट की मैं बात करता हूं तो आपको पता होना चाहिए कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है ओशियन करंट को इन्फ्लुएंस करती है कि देखो mostly current is driven by wind. जब विंड के थ्रू करंट जा रहा है और जब आप ओशियन की कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे टकराएगा तो वो चेंज कर लेता है अपनी डायरेक्शन को। मैं जैसे अटलांटिक ओशन का अगर आपको एग्जांपल दूं तो नॉर्दर्न अटलांटिक से जो करंट जाता है वो कैलिफोर्निया सॉरी मैक्सिको से टकरा के, गल्फ ऑफ मैक्सिको से टकरा के गल्फ स्ट्रीम की फॉर्म में बाहर निकलता है। सेम लेवल जो है यहाँ पे हमारे पास देखने को मिल जाता है कि आपके क्रूशियल जो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ न्यूट्रिएंट हैं या फिर आपके सेडिमेंट हैं वो कोस्ट लाइन के हिसाब से ही डिसाइड होते हैं। तो continental shelf is very important. फिर आते हैं मिड ओशियनिक रिजेस और डीप करंट। भाई डीप ओशन करंट जो है वो तो डेप्थ ऑफ द सरफेस पे मिलते हैं। अब वहां पे मिड ओशनिक रिजेस हैं तो रिजेस जैसे जैसे आपका बीच में फ्रिक्शन क्रिएट करेंगे तो आपका करंट जो है अपनी डायरेक्शन को चेंज कर लेगा। तो करंट के फ्लो को मिड ओशनिक रिज डिसरप्ट करती हैं। थर्मोहलाइन सर्कुलेशन हो उसकी वजह से भी इवन डिसरप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। फिर ट्रेंचेस या सबडक्शन जोन की बात करेंगे, जैसे जावा ट्रेंच है, एक सबडक्शन जोन है, ये डीप वाटर सर्कुलेशन को इन्फ्लुएंस करता है। कैसे? देखो डेप्थ पे जाते हैं, वाटर कूल डाउन होता है, यहाँ तो डेंस वाटर देखने को मिलेगा क्योंकि ये काफी बड़ी डेप्थ है, तो डेंस वाटर है यहाँ पे सिंक करता है और आपके बड़े से एरिया के अंदर स्प्रेड होने की कोशिश करता है। दैट इज द ट्रेंचेस का एरिया। तो काफी कोल्ड वाटर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। दूसरा क्या होगा, अब जब ट्रेंचेस के अंदर सम टाइम वोल्केनिक इरप्शन होता है तो वो वाटर हीटेड भी हो जाता है। तो मैं ये कहूँगा कि एक जो ग्लोबल हीट सर्कुलेशन है वो यहीं से डिटरमाइन होती है। फिर हम बेसिन की और मानसून ड्रिवन सर्कुलेशन की बात कर सकते हैं। देखिए अरेबियन सी बेसिन है या बे ऑफ बंगाल बेसिन है, तो ये मानसून विंड से काफ़ी हद तक इन्फ्लुएंस होते हैं। यहाँ पे ओशियन करंट की अपवेलिंग या डाउनवेलिंग जो है उसी के हिसाब से डिटरमाइन होती है, और जिस हिसाब से टेम्परेचर होगा उसी हिसाब से हमारी मानसून जो फ्यूल्ड अप होती है, तो डेफिनेटली मानसून को भी इम्पेक्ट करते हैं। फिर हम बात कर सकते हैं अभी प्लेटू और करंट डिवीजन के बारे में। जैसे कि मैस्क्रीन हाई या मडगास्कर रीजन है तो बेसिन है, वहां से आपका जो even south equatorial Indian Ocean current है वो भी दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, मोजाम्बिक करंट हो जाता है और अगुलास करंट या मडगास्कर करंट भी हो जाता है। तो बाइफर्गेशन तो यहाँ भी है। और सी माउंट और वर्टिकल मिक्सिंग की अगर मैं बात करूं तो मुझे पता लगता है कि सी माउंट जो है वो वर्टिकल मिक्सिंग ऑफ वाटर के अंदर एक ऑब्स्टेकल और बेसिकली फ्रिक्शन का काम करती है, that is also there. अब मरीन लाइफ पे कैसे इन्फ्लुएंस पड़ेगा, तो डेफिनेटली इन्फ्लुएंस होगा। कॉन्टिनेंटल शेल्फ और कोस्टल इकोसिस्टम की बात करूं तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे हमें हाई बायोडाइवर्सिटी मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि सर ये एक फोटिक जोन है, यहाँ पे सनलाइट रिसीव होती है, वहां से फोटोसिंथेसिस होता है, और जब फोटोसिंथेसिस एग्जीक्यूट होता है तो बड़ी आसानी से हम कह सकते हैं कि डाइवर्सिटी यहाँ डेवलप होगी। फिर हम हाइड्रोथर्मल वेंट्स की बात करते हैं। हाइड्रोथर्मल वेंट्स जो हैं basically central Indian ocean ridge के आसपास में हमें हॉटस्पॉट देखने को मिलते हैं, और वहां पे बायोडाइवर्सिटी भी काफी ज्यादा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट देखने को मिलते हैं। कैसे मिलते हैं? क्योंकि जो हाइड्रोथर्मल वेंट है यहाँ से मिनरल रिच वाटर आता है। मिनरल रिच वाटर है तो डेफिनेटली हमारे इकोसिस्टम को क्या कराएगा, थ्राइव करवाएगा, तो इकोसिस्टम यहाँ पे थ्राइव करता हुआ नजर आता है। फिर हम बात करते हैं ट्रेंचेस और डीप सी लाइफ के बारे में। तो एक्सट्रीम डेप्थ पे अगर बात करूं मैं, जैसे जावा ट्रेंचेस हैं तो यहाँ पे एनवायरनमेंट जैसे मैंने बताया था कि काफी ठंडा हो जाता है, वोल्केनिक इरप्शन होगा तो गर्म हो जाता है, तो यहाँ पे एनवायरनमेंट जो है काफी चैलेंजिंग है। अब काफी चैलेंजिंग है, हाई प्रेशर है, लो टेम्परेचर है, तो ये कंडीशन काफी क्रिटिकल होती है। यहाँ पे आपके इवोल्यूशन जो है ऑर्गेनिज्म का खास नहीं हो पाता। अब मैं बेसिन्स और न्यूट्रिएंट रिच अपवेलिंग की बात करता हूं तो मुझे पता लगता है अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल जो है nutrient rich rich water surface पे लेके आती है, मानसून विंड गर्म पानी को वहां से हटा देती है। सरफेस पे न्यूट्रिएंट रिच वाटर आएगा तो डाइवर्सिटी ऑटोमेटिकली यहाँ पे बढ़ जाएगी, प्रोडक्टिविटी लाइफ जो है मैरीन लाइफ वो यहाँ पे अच्छी खासी सपोर्ट हो। फिर हम बात करते हैं प्लेटू और बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के बारे में। तो प्लेटू जो है, जैसे मैस्क्रीन हाई की मैंने बात की थी, तो ये ऐसे रीजन है जहाँ पे आपके बहुत सारे यहाँ के एंडेमिक स्पीसीज देखने को मिलते हैं, बायोडाइवर्सिटी काफ़ी रिच देखने को मिलती है, और सेम सेम हमारा सी माउंट होता है। सी माउंट के पास में इवन कोरल रीफ जो है वो डेवलप हो जाती है, एंड फाइनली सी माउंट जब डिस्ट्रॉय हो जाता है तो यहाँ पे अटोल की फॉर्मेशन होती है, तो मतलब नए नए स्ट्रक्चर जो है वहाँ से फॉर्म हो जाते हैं। तो हम कंक्लूजन में ये कह सकते हैं कि यस, आपके जो ओशन बेसिन है वो काफ़ी रिच बायोडाइवर्सिटी को सपोर्ट करता है, ओशन करंट और उनके मूवमेंट को इन्फ्लुएंस भी करता है, right. So thank you very much, best wishes. यहाँ से आप इस आंसर को बड़ी आसानी से लिख सकते हैं। इस पीडीएफ को भी डाउनलोड करना है तो Kapil Bhardwaj for you is the Telegram channel, जहां से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे।